नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ, आज हम बात करेंगे काली मिर्च के फ़ायदों के बारे में। अगर आप काली मिर्च को पानी में घोल करके पीते हैं तो आपका पेट जो है वो स्वस्थ रहेगा, क्योंकि ये एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होता है और आपके भोजन के डाइजेशन में बहुत मदद करता है। वैसे तो बहुत लोग डरते हैं, डरते नहीं, करेक्ट वर्ड कहें तो कहें कि उनको इसका स्वाद पसंद नहीं होता, जिसकी वजह से इसका इस्तेमाल करने से कतराते हैं, क्योंकि ये थोड़ी तीखी होती है, लेकिन जैसी तीखी होती है वैसी ही फ़ायदेमंद होती है ये। इसे किंग ऑफ स्पाइस या ब्लैक पेपर नाम से प्रचलित यानी कि काली मिर्च जाना जाता है। इसे भोजन में इस्तेमाल किए जाने वाले गर्म मसाले का अहम हिस्सा है ये। काली मिर्च हमारे भोजन का स्वाद ही नहीं बढ़ाती है, बल्कि कई बीमारियों के इलाज में सहायक साबित होती है। काली मिर्च, काला नमक, भुना हुआ जीरा और अजवाइन को पीसकर लस्सी या नींबू पानी में डालकर पीने से पाचन क्रिया तंदुरुस्त रहती है। इसमें calcium, iron, phosphorus, carotene, thiamine और रिथोफ्लेवन जैसे पौष्टिक तत्व होते हैं। की गई एक स्टडी के अनुसार काली मिर्च में बायो एनहांसर नाम का रसायन होता है, जिसकी मौजूदगी में किसी भी दवाई का असर बढ़ जाता है तथा दवाई कम मात्रा में भी तेज असर करती है। अगर आपके मसूड़े कमज़ोर हैं तो भी ये फ़ायदा करती है। काली मिर्च मसूड़ों की कमजोरी दूर करने के लिए एक अनमोल रतन मानी जाती है। काली मिर्च, माजू फल, सेंधा नमक तीनों को बराबर मात्रा में बारीक पीसकर चूर्ण बना लीजिए और इसको अपने हथेली पे रख के तीन बूंद सरसों के तेल में मिलाकर मसूड़ों और दांतों पर अच्छी तरह से लगाइए और आधे घंटे के बाद कुल्ली करके मुंह साफ कर लीजिए। आपके मसूड़ों की समस्या दूर हो जाएगी। काली मिर्च को दिमाग की थकावट दूर करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। एक चम्मच घी और आठ काली मिर्च और शक्कर को मिलाकर रोजाना चाटने से याद शक्ति में सुधार होता है तथा दिमागी कमजोरी दूर हो जाती है। पंद्रह काली मिर्चें, दो बादाम की गिरियां, पाँच मुनक्के, दो छोटी इलायची, एक गुलाब का फूल, आधा चम्मच खसखस को रात को एक बर्तन में डालकर भिगो दीजिए और सुबह को रगड़कर 250 ग्राम दूध में मिलाकर हर रोज़ लगातार कुछ महीने पीने से दिमाग में तरावट आ जाएगी और दिमाग की थकावट दूर हो जाएगी। 20 ग्राम काली मिर्च, 50 ग्राम बादाम, 20 ग्राम तुलसी के पत्ते को एक साथ पीसकर चूर्ण बना लीजिए और इस चूर्ण का एक चम्मच, दो चम्मच शहद में मिलाकर चाटने से दिमाग की ताकत में सुधार होता है। खांसी तथा आवाज़ बैठ गया हो यानी कि गला बैठ गया हो तो गले के बैठने में काली मिर्च का सेवन लाभकारी होता है और इससे मुंह के छाले भी ठीक हो जाते हैं। दस काली मिर्चें चबाकर गर्म पानी पी लीजिए।
इस प्रक्रिया को रोजाना तीन बार करने से सर्दी के कारण सब्र भंग ठीक हो जाती है। चुटकी भर पीसी हुई काली मिर्च आधा चम्मच घी के साथ मिलाकर खाना खाने के बाद चाटने से खांसी भी ठीक हो जाती है। अगर आप ब्लड प्रेशर को काबू करना चाहते हैं तो भी आपके लिए बेहद कारगर साबित होगी काली मिर्च। ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने एवं शरीर को आराम देने में काली मिर्च बेहद फायदेमंद है। यदि आपका ब्लड प्रेशर बढ़ गया हो तो छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर को आधे गिलास पानी में मिलाइए और पी जाइए, आपका बीपी कंट्रोल होने लगेगा। अगर पेट में गैस एवं एसिडिटी है तो पेट में गैस एवं एसिडिटी की समस्या होने पर आप तुरंत नींबू में काला नमक और काली मिर्च का पाउडर या दो दाने मिलाकर इसका रस चूसिए। यह आपकी अपच एवं गैस की समस्या को पल भर में दूर कर देगी। अगर आप गठिया रोग से परेशान हैं, जो लोग भी गठिया की समस्या से परेशान हैं, वे तिल के गर्म तेल में काली मिर्च को डालकर उसे ठंडा कर लें और बाद में उस तेल से गठिया वाली जगह पर मालिश करें। ऐसा करने से दर्द में आराम मिल जाएगा। यदि पेट में कीड़े की समस्या हो तो थोड़ी सी मात्रा में काली मिर्च के पाउडर को एक गिलास छाछ में घोलकर पी लीजिए। दूसरा उपाय है कि किशमिश के साथ काली मिर्च दिन में तीन बार खाइए, आपके पेट के कीड़े दूर हो जाएँगे, मर जाएँगे। बवासीर की समस्या से अगर परेशान हैं तो काली मिर्च आपके लिए दवा से कम साबित नहीं होगी। जीरा, चीनी और काली मिर्च के दानों को पीसकर चूर्ण बना लीजिए और इस चूर्ण को सुबह और शाम तीन बारी खाइए। ये चूर्ण बवासीर की परेशानी को ठीक करता है, लेकिन इसके लिए आपको जंक फ़ूड एवं ऑयली चीज़ों का सेवन करना बंद करना पड़ेगा। हाल ही में कैंसर पर किए गए एक शोध में ये बात सामने आई है कि महिलाओं के लिए काली मिर्च का सेवन बहुत लाभकारी होता है। काली मिर्च में vitamin C, vitamin A, flavonoids, carotenes और अन्य एंटीऑक्सीडेंट इत्यादि तत्व भी पाए जाते हैं। काली मिर्च ब्रेस्ट कैंसर को रोकने में मददगार होती है। यह त्वचा के कैंसर से भी शरीर की रक्षा करती है। काली मिर्च के इस्तेमाल से शरीर में सेरोटोनिन हार्मोन बनता है, जो अच्छे मूड के लिए जिम्मेदार होता है। सेरोटोनिन की मात्रा बढ़ने से डिप्रेशन में भी फायदा मिलता है। इसीलिए अपने रोज़मर्रा के खाने में काली मिर्च का इस्तेमाल अवश्य करना चाहिए ताकि आप खुश मिजाज रह सकें। इसके और भी कुछ एक फ़ायदे हैं, जैसे कि कील और मुहासों से आप परेशान हैं तो 20 काली मिर्च गुलाब जल में पीसकर रात को चेहरे पे लगाइए और सुबह गर्म पानी से धो लीजिए, कील मुहासे ठीक हो जाएँगे आपके। अगर आपको भूख नहीं लगती है तो काली मिर्च, जीरा, सेंधा नमक, सुंड और पीपल को एक बराबर मात्रा में लेकर के पीस लीजिए और इसको खाना खाने के बाद आधा आधा चम्मच दो बार लीजिए, भोजन अच्छी तरह से पच जाएगा, यानी कि ये पाचक के रूप में तो ऑलवेज वर्क करता है। और अगर आपके पेट में दर्द हो रहा है तो 10 काली मिर्च पीसकर एक गिलास दूध में उबालकर चीनी मिलाकर पीने से पेट का दर्द ख़त्म हो जाता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए लेकर के आए थे काली मिर्च से जुड़े हुए फ़ायदों को। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।